हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं हम लोग कि जो BA जो BA के छात्र हैं, ठीक है, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ BA प्रथम वर्ष सेमेस्टर प्रथम, मतलब कि फर्स्ट सेमेस्टर जो है, जिनका क्या है सेमेस्टर कौन सा है बेटा, फर्स्ट, जिनका फर्स्ट सेमेस्टर है, उनके एजुकेशन पर जिसे शिक्षा शास्त्र कहा जाता है। अब शिक्षा शास्त्र के अंतर्गत आपको कौन-कौन से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, मतलब कि आपके शिक्षा शास्त्र को आठ यूनिट में डिवाइड किया गया है, आठ यूनिट में डिवाइड किया गया है। पूरे एजुकेशन पेपर को आठ यूनिट में डिवाइड किया गया है। ये 2022 की शिक्षा नीति जो अभी आई है, लॉन्च हुई है, उसमें syllabus पूरा चेंज हुआ है। 2022 में आपका पूरा सिस्टम जो दोबारा से पेपर जो होंगे वो सेमेस्टर वाइज होंगे, ठीक है। तो अब क्या होगा, 2021 में ये पूरा सिस्टम हो गया था, लेकिन 2022 में आपको क्या हुआ है, पेपर होने वाला, तो उसकी बात करने वाला हूँ। syllabus आपका क्या है, तो syllabus अच्छी तरीके से देख लीजिए। जैसे यूनिट नंबर एक की बात की जाए, एजुकेशन पेपर है bcom first year first semester वालों का, तो यहाँ देखो पहला जो यूनिट है उसका नाम है शिक्षा और संकल्प, अर्थ एवं उद्देश्य। मतलब इसमें पांच चैप्टर दे रखे हैं और पांच चैप्टर से क्वेश्चन उठाए गए हैं। जैसे कि प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा से रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे, जीवन यापन का तरीका क्या होता है, गुरु और शिक्षा की संकल्पना व अर्थ के बारे में पूछेगा। दूसरा चैप्टर है आपका शिक्षा की संकल्पना, उसका अर्थ प्रकृति के बारे में पूछेगा, ठीक है। विधा ज्ञान क्या होता है, ठीक है, शिक्षण क्या होता है, परीक्षण और उनका बनाम शिक्षा क्या होता है, शिक्षा को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, चौथा चैप्टर। पांचवा चैप्टर आपसे पूछेगा शिक्षा के उद्देश्य क्या है, ठीक है, उनके सामाजिक, जनतांत्रिक और उनका उद्देश्य आपसे पूछेगा। ये आपके हो गया पांचवा चैप्टर। अब उसके बाद यूनिट नंबर दो जो पूछी जाती है उसमें आपका देखो syllabus, आपका देखो शिक्षा के कार्य, ये syllabus है आपका, मोस्ट इंपोर्टेंट होते हैं, मतलब हमें क्या क्या पूछ सकता है syllabus से ही हम बता सकते हैं कि हमसे क्वेश्चन जो पूछ सकता है वो क्या क्या। मैंने इंपोर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो बना दी है 2022 में आने वाले क्वेश्चन, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसमें लिखा होगा BA BA first second third year 2022 में आने वाले क्वेश्चन। आप उस लिंक पर टच करेंगे, प्ले स्टोर पूरी खुल जाएगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। उसके बाद में देखो यहाँ बोला गया है जो वैश्विक और सामाजिक विकास के बारे में, सांस्कृतिक जो विरासत है उसके हस्तांतरण के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर में दे रखा है तीसरा, कौशल अर्जन क्या होता है, ठीक है, और मानविकीय मूल्यों का जो अर्जित व पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित करना, पांच चौथा चैप्टर हो जाएगा। पांचवा चैप्टर में बोला गया है सामाजिक एकता क्या होती है, सामाजिक एकता क्या होती है, ठीक है, और एकजुट, इसे हम एकजुटता भी बोलते हैं, इसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आकाश, यहाँ बहुत सारी अवकाश के लिए शिक्षा क्या होती है उसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैंने सब इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रखे हैं, लेकिन आपको syllabus दिखा रहा हूँ। ये देखो यूनिट नंबर टू में कितने नौ चैप्टर दे रखे हैं, जैसे कि राष्ट्रीय एकीकरण की शिक्षा के बारे में, अंतरराष्ट्रीय, ठीक है, सद्भावना की के लिए शिक्षा और मानव संसाधन विकास के लिए शिक्षा। ये क्या है, आठ नौ चैप्टर में यूनिट नंबर टू डिवाइड की गई है। हमने क्वेश्चन केवल आपको 20 से 21 क्वेश्चन दिए हैं 2022 में आने वाले। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो Paper Hacker को, और आप वीडियो को देख लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। सारे हमने नोट्स के PDF भी आपको बना के दे दिए, PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब यूनिट नंबर तीन की बात करेंगे, जैसे शिक्षा का अभिकरण के बारे में। इसमें हमारे तीन चैप्टर दे रखे हैं, एक दो रखा है औपचारिक, एक अनौपचारिक और कह सकते हैं निरौपचारिक, जिसे हम गैर गैर औपचारिक अभिकरण बोलते हैं। इसमें तीन चैप्टर के बारे में बोला गया है, तो इन तीनों चैप्टर के से रिलेटेड हमने क्वेश्चन बना रखे हैं। ठीक है, हमने पूरे PDF बना के डाल रखी है, नोट्स भी हमने दे रखे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उनके ऐप भी बना के डाल रखे हैं नोट्स के Play Store पर, आप वहां जाके देख सकते हैं। उसके बाद में है भारतीय संविधान की शिक्षा के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखो, इसमें हमारे दो चैप्टर दे रखे हैं, कौन कौन से है, तो आप होगे शिक्षा के द्वारा, ठीक है, संवैधानिक मूल्यों की मूल्यों को जानना और उसके बाद शिक्षा के लिए संवैधानिक प्रावधान, ये क्वेश्चन दे रखे हैं यहाँ से दो चैप्टर से। उसके बाद में यहाँ से देखो पूर्व प्रा, प्राथमिक शिक्षा क्या होती है, पांचवी हमारी यूनिट से देखो क्वेश्चन बने हैं। इसमें को तीन चैप्टर दे रखे हैं, तीन चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे कि इसमें दे रखा है पूर्ण प्राथमिक शिक्षा का अर्थ क्या है, उद्देश्य, उसके आवश्यक तत्व क्या होते हैं, पूर्व प्राथमिक शिक्षा की कुछ जो मॉडल दिए गए थे डार्विन, ठीक है, डाल्टन द्वारा दिए गए थे, या फिर मॉन्टेसरी द्वारा दिए गए थे, या किंडरगार्टन द्वारा दिए गए थे, उनके बारे में पूछा गया। हमने ये सारे क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराए गए हैं, इनसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बने हैं। उसके बाद में भारत के, यहाँ बोला गया भारत में, भारत के पूर्व प्राथमिक शिक्षा की भूमिका का वर्तमान और में दशा क्या है वो आपसे बोला गया है। और यहाँ देखो छठी यूनिट हमसे प्राथमिक व माध्यमिक जो शिक्षा होती है उसके बारे में पूछे गए क्वेश्चन है। जैसे कि यहाँ से दो चैप्टर यहाँ से उन्होंने दिए हैं, वैसे माध्यमिक शिक्षा की संकल्पना के बारे में, उसके अर्थ उद्देश्य उपयोगिता के बारे में बोल रखा है, और भारत में प्राथमिक शिक्षा का वर्तमान स्थिति क्या है वो पूछा है। ये क्वेश्चन ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे देखो यूनिट नंबर सात की बात की जाए, इस, इसका मतलब उच्च शिक्षा, इस चैप्टर का नाम रखा है यूनिट का। इसमें उच्च शिक्षा तीन चैप्टर दे रखे हैं, जैसे उच्च शिक्षा का अर्थ क्या होता है, उच्च शिक्षा का अर्थ क्या होता है, जैसे कि उच्च शिक्षा आपको पता है उच्च शिक्षा किसके अंतर्गत आती है, तो आप जाएंगे आपको पता है जैसे कि BA BSc bcom किसके अंतर्गत आता है, ये यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आता है, विश्वविद्यालय के। तो उसका अर्थ और संप्रत संप्रत्यय के उद्देश्य क्या होते हैं, उच्च शिक्षा की आवश्यकता क्यों पड़ती है, और साथ ही साथ भारत में उच्च शिक्षा का वर्तमान में जो परिदृश्य स्थिति है वो कैसी है, ये हमसे पूछता है। उसके बाद में आठवीं यूनिट में हमसे पूछता है कि भारत की शिक्षा व्यवसाय के विभिन्न जो निर्देशक और नियामक जो संस्थाएं हैं, जैसे कि बात की जाए आपको पता है यूजीसी, यूजीसी का मतलब क्या होता है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, आप जानते हो यूजीसी। यूजीसी का मतलब होता है जितनी भी यूनिवर्सिटी होती है उन सभी यूनिवर्सिटी को जो एक यूनिवर्सिटी सबसे बड़ी होती है यूजीसी, मतलब यूजीसी विश्वविद्यालय होती है, विश्वविद्यालय अनुसंधान आयोग होता है ये, ठीक है। सभी यूनिवर्सिटी को कंट्रोल यही करता है, जो कहेगा ये यूजीसी वही वही सब अपडेट यूनिवर्सिटी मानती है, ठीक है। तो सबसे बड़ा, जैसे कि एनसीईआरटी ले लो, ये कक्षा छह से लेकर बारह तक की जितने भी कोई भी किताब होगी, कोई भी syllabus चेंज करेगा तो एनसीईआरटी चेंज करती है, करती है वही एनसीईआरटी के थ्रू होता है, तो एनसीईआरटी। तो सबसे ज्यादा आपसे पूछता है एनसीईआरटी से क्वेश्चन बनते हैं, एक यूजीसी क्वेश्चन बनता है, और एक बोलता है आपसे, देखो यह सीबीएसई बोर्ड भी आपको दे रखा है, सीबीएसई बोर्ड जो होता है सीबीएसई वाले में दे रखा है, ठीक है। और देखो इंटरनेशनल बोर्ड भी दे रखा है, विदेशी बोर्ड, ठीक है। और साथ ही साथ आपसे राष्ट्रीय बोर्ड और आ, कह सकते हैं राज्य स्थानीय बोर्ड, इन सब के बोर्डों के बारे में इनसे क्वेश्चन बनते हैं। तो हमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने थे हमने दो रखे हैं, 2022 में आने वाले क्वेश्चन कौन कौन से हैं, आप उतना ही पढ़ लेना। और मैं आपसे गारंटी देता हूँ कि 85% मैं आपको फेल नहीं होने दूंगा, बस जो जो मैंने आपको बताया वही पढ़ लेना। जैसे कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जिसे एमएचआरडी बोलते हैं, ठीक है, शिक्षा मंत्रालय के द्वारा इसका नाम बदल दिया था, मानव संसाधन कर दिया गया है भाई है। और उसके बाद में यूने, यूनेस्को क्या होता है, यूनेस्को के बारे में तो आपसे ये चैप्टर दे रखे हैं, लेकिन इन चैप्टर में सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो यूजी, यूजीसी है, और आपको स्टेट बोर्ड कह सकते हैं, सीबीएसई बोर्ड के बारे में पूछ सकता है, एनसीईआरटी बोर्ड के बारे में पूछ सकता है। और एक ये बोर्ड है जिसे कहते हैं स्टेट काउंसिलिंग ऑफ, ये कह सकते हैं कंजुकेशन रिसर्च एंड ट्रेनिंग, जिसे कहते हैं S C E R T, N C E R T, इसको पढ़ लेना। जिला शिक्षा प्रशासन संस्थान जिसे D I E L E T कहते हैं, डी आई ई टी, तो इसके बारे में सारे चैप्टर मैंने क्लियर करा दिए। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम bcom के बारे में प्रोवाइड कराएंगे, bcom syllabus के बारे में। तो सारे syllabus मैं आपको अपलोड कर रहा हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। ये syllabus है आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे तरीके से देख सकते हैं। कोई भी इशू आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो पसंद, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। Thank you for watching this video.